दोस्तो आज के समय में ट्रेन और हवाई जहाज यातायात के परमुक साधन है ट्रेन जहां जमीन पर पट्रे बिचा कर चलाई जाती है तो वही दूसरी तरफ हवाई जहाज उचाई में हवा पर सफर करवाती है और खास बात यह है कि हम अक्सर सोचते हैं कि ट्रेन और हवाई जहाज में किसका इंजन ज्यादा ताकतवर होता है एक और ट्रेन जहां 500 से 1000 यात्रियों को एक साथ यात्रा करवा देती है तो दूसरी और हवाई जहाज 150 से 200 लोगों को ही यात्रा करवा पाती है अब आपको ऐसा लग सकता है कि ट्रेन का इंजन ज्यादा ताकतवर होता होगा क्योंकि वह अपने पीछे बहुत सारे डिंबो को खीचता है लेकिन जरा रुकिये आपका ऐसा सोचना भी बिल्कुल सही नहीं है दरसल एक हवाई जहाज का इंजन यातायाद के सभी साधनों के इंजन से ज्यादा ताकत बर होता है जी हां ट्रेन का इंजन 4000 से 5000 हrsp ka होता है जबकि एर बस जैसे एर पलेन के एक ही इंजन में 40,000 से 50,000 हrsp की छांता होती है तबी तो एएर पलेन काफी तेज गती के साथ हवा में उडान भर पता था है दोस्तों ये जानकारी आपको कैसे लगी एक कमेंट करके हमें जरूर बताईएगा और नए दरसक चैनल को सब्सक्राइब करके बिल ओन जरूर कर लीजेगा तो मिलते हैं अगली वीडियो में